तो बाड़मेर के गडरा रोड से बेहद ही पिछड़े इलाके के सुदूर गांव में दुधारा से आकर एक सरकारी स्कूल के शिक्षक का बेटा राजस्थान के सभी ताकतवर नेताओं को चंद दिनों के अंदर अपनी राजनीतिक लोकप्रियता से अवाक कर देगा, वो भी तब जब वो चुनाव निर्दलीय लड़ रहा हो। आज से कुछ वक्त पहले तक ये किसी ने भी नहीं सोचा था, लेकिन पश्चिमी राजस्थान के सरहदी इलाकों में जहां रेत के धोरों पर खामोशियां झांकती हैं, वहां आज गली गली में एक ही नाम का जबरदस्त शोर सुनाई पड़ता है। वो नाम है ravindra singh bhati। ravindra singh bhati बाड़मेर-जैसलमेर लोकसभा सीट से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं और इस सीट पर बहुत ही दिलचस्प मुकाबला अब देखने को मिल रहा है। ravindra singh bhati हमारे साथ इस वक्त एनडीटीवी राजस्थान पर लाइव जुड़ रहे हैं, उनके साथ आपकी मुलाकात कराते हैं। रविंद्र भाई, बहुत बहुत स्वागत है आपका एनडीटीवी राजस्थान पर।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आप आज लगातार, मैं जानता हूं आप balotra में थे और अभी आप अपने साथियों के साथ लगातार ट्रैवल कर रहे हैं, लेकिन इस बातें तो बहुत है करने के लिए नहीं। सबसे पहले एक धमकी आपको मिली है rohit godara गैंग की तरफ से, सोशल मीडिया पर वो काफी प्रचलित हो रही है। आपका पहला रिएक्शन जानना चाहूंगा इस तरह की धमकियों पर।
जाको राखे साइयां मार सके ना कोई। मेरा काम जनता के बीच में रह के उनकी सेवा करना है और जीवन भर मैं करता रहूंगा। पहले भी कई सारे थ्रेट कॉल्स मुझे आए हैं, पर इन थ्रेट से और इन ऐसे कॉल्स और मैसेजेस से डरने वाले, डरने वाला रविंद्र नहीं।
रविंद्र भाई, और भी बहुत चीजों से आप नहीं डर रहे हैं। धमकी को लेकर आपने बड़े आ, बेझिझक तौर पर आपने कहा कि इस तरह की चीजों से आप नहीं डरते हैं, लेकिन और भी बहुत चीजों से बेखौफ आप चल रहे हैं। आपका सफर लगातार आगे बढ़ रहा है, राजनीतिक आपका जो जीवन है उसमें आपकी शख्सियत उभरती जा रही है। विधायक बनने के बाद अब सांसदी के मैदान में आप हैं। चुनाव का सफर ही अभी तक कैसा रहा है, क्या फीडबैक आ रहा है मतदान समाप्त होने के बाद आप पर?
बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस रहा। साथ ही साथ जनता का और छत्तीसी कौम के लोगों का पूरा आशीर्वाद मेरे साथ में है। मैं निश्चित तौर पूरे भरोसे के साथ कह सकता हूं, आने वाले चार तारीख का दिन एक ऐतिहासिक दिन होगा और उस दिन बाड़मेर, जैसलमेर और बालोतरा की जनता की जीत होगी, जनता की जीत।
भाटी, लेकिन फीडबैक जो रविंद्र भाई आपके पास आ रहा है उसमें क्या कुछ आपको जानने को मिल रहा है? क्योंकि सबसे ज्यादा मतदान प्रतिशत आपकी लोकसभा सीट पर रहा है, वो ज्यादातर मतदाता जो मतदान केंद्रों तक पहुंचे, भाजपा दावा कर रही है हमारे थे, कांग्रेस कह रही है हमारे थे, ravindra bhati क्या कह रहे हैं?
वो तो पेटियां खुल जाएगी, उस समय पता चल जाएगा। और खैर एक महीने तक आप भी उन्हें सपने देखने दीजिए,
हाँ, लेकिन रविंद्र भाई कैलाश,
स्थिति चार तारीख हो जाएगी। मुझे
हाँ रविंद्र भाई, कैलाश चौधरी केंद्रीय मंत्री हैं आपके सामने, कितनी बड़ी चुनौती के रूप में आप उनको देख रहे थे पहले और अब मतदान समाप्त हो जाने के बाद क्या आकलन है आपका?
मैं स्थिति स्पष्ट कर दूं कि जनता का आशीर्वाद, जनता का विश्वास मेरे साथ में है और निश्चित तौर पे ये चुनाव ऐतिहासिक वोटों के साथ जीतेंगे। आ, मंत्री जी मेरे सामने बेशक चुनाव लड़ रहे थे, पर शायद अगर उन्होंने पांच सालों में कुछ करवाया होता इस क्षेत्र के लिए तो शायद स्थिति अलग होती, पर उन्होंने कुछ नहीं करवाया और जनता समझ चुकी है, जनता जवाब देने के लिए तैयार थी और जनता ने वोट की चोट के साथ जवाब सबको दिया है।
लेकिन रविंद्र भाटी, सवाल यह भी है कि बीजेपी कह रही है कि चुनाव प्रधानमंत्री के चेहरे पर लड़ा गया है, बीजेपी समर्थक कह रहे हैं कि राम मंदिर का मुद्दा बड़ा था। रविंद्र भाटी ने किन मुद्दों पर चुनाव लड़ा है अपने क्षेत्र में?
मैं बताना चाहूंगा कि साहब, इस क्षेत्र में सबसे बड़ी समस्या पानी की है, तमाम मूलभूत सुविधाओं की है, रोजगार है। हमारे यहाँ पे जो भी कैंडिडेट चुनाव लड़ रहे थे उन्होंने देश विदेश के मुद्दों को बाड़मेर में लाने का प्रयास किया। मैंने इन तमाम छत्तीस कौम के लोगों को, युवाओं को, बुजुर्गों को निवेदन किया कि मैं रोजगार लाऊंगा, मैं पानी लाऊंगा, मैं बिजली, शिक्षा और चिकित्सा लाऊंगा और निश्चित तौर पे हमें सबसे पहले मूलभूत सुविधाएं चाहिए। अब कुछ लोग यहाँ पे घूम घूम के कहते हैं कि साहब रशिया और यूक्रेन में क्या हो रहा है आप देख रहे हैं, इजराइल और फिलिस्तीन में क्या हो रहा है देख रहे हैं, पर साहब जाहिर सी बात है कि साहब यहाँ पे आदमी को, युवा को रोजगार चाहिए, यहाँ पे एक हमारी जो माताएं और बहनें हैं उनको पानी चाहिए, बच्चों को शिक्षा चाहिए, बुजुर्गों को चिकित्सा चाहिए, पर उसकी ये बात कोई कर नहीं रहे। करे भी कैसे? पिछले पांच साल में इनको आजमा के देख लिया, इन्होंने कुछ नहीं किया। तब कहीं ना कहीं जनता को लगा कि इस बार हमें बदलाव करना होगा और रविंद्र पे विश्वास जताया है।
रविंद्र, आप दावा कर रहे हैं अपनी जीत का, आपके समर्थक भी दावा कर रहे हैं, क्या केंद्रीय मंत्री को हराकर सांसदी का चुनाव जीतना आपकी राजनीतिक करियर को एक बड़ा ग्राफ देगा, ऐसा मान के चल रहे हैं आप?
मैं आपको बताना चाहूंगा कि केंद्रीय मंत्री को मैं चुनाव नहीं हरा रहा, जनता चुनाव हरा रही है।
हम्म
ये जो बदलाव भी है, जनता बदलाव कर रही है, रविंद्र बदलाव नहीं कर रहा।
हाँ। रविंद्र, इस और ये जो बदलाव की लहर जिसका आप दावा कर रहे हैं, इसने आपकी लोकप्रियता को भी बहुत बढ़ाया है। और क्या ये लोकप्रियता जो है, अब जो बड़ी पार्टियां हैं जिनका राजनीति पे बड़ा वर्चस्व रहा है, क्या आपकी लोकप्रियता से कहीं ना कहीं घबरा रही हैं वो, आपको लगता है?
लोकप्रियता आती जाती रहती है, मुझे जनता के बीच में रह के सेवा करनी है, उनका काम करना है, उन्होंने जो विश्वास जताया उस विश्वास पे खरा उतरना है और आने वाले समय में मैं पूरी तरीके से समर्पित होकर उस छत्तीस कौम के लिए, देवतुल्य जनता के लिए काम करूंगा।
हम्म
आज मैं बताना चाहूंगा आपको कि राजस्थान की एक ऐसी सीट पहली होगी जहां बीजेपी और कांग्रेस दोनों मिलकर चुनाव लड़ रही थी। वो सीट थी बाड़मेर की सीट। इन्होंने हर संभव प्रयास किया कि कैसे भी करके हम वोटिंग को रोकें, चुनाव प्रतिशत कम हो, पर युवाओं ने, बुजुर्गों ने, माताओं और बहनों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। ये सभी ये ये जो वोटिंग परसेंटेज है, इन सभी के लिए एक चुनौती है। इनको लग रहा है कि हमारा हमारी जो राजनीतिक जमीन है वो कहीं खिसक ना जाए, तो ये तमाम तरीके की चीजें कर रहे हैं, पर जनता इनको जवाब दे चुकी है और चार तारीख को स्थितियां स्पष्ट भी हो जाएगी।
भाटी, आप पे आरोप ये भी लगा, हरीश चौधरी कल कह रहे थे कि वो बी टीम के तौर पे ravindra singh bhati काम कर रहे हैं। इस तरह के आरोप जब आप पर लगते हैं तो आपके कार्यकर्ताओं के बीच में एक खराब संदेश जाता है। कैसे मैनेज कर रहे हैं आप इस इमेज बिल्डिंग को?
मैं आपको बताना चाहूंगा कि हरीश जी खुद कंफ्यूज हैं। कुछ दिन पहले जिनको वो गहलोत साहब की बी टीम कहते थे, आज उन्हीं को अपना कैंडिडेट बना के लेके घूम रहे हैं। तो वो धर्म संकट की स्थिति उनके सामने है और आजकल उनकी स्थितियां वाकई उनको जब देखता हूं तो तरस आता है कि वो किस तरीके से उनकी राजनीतिक जीवन किस, किस ओर जा रहा है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि बीजेपी अगर कहीं ना कहीं जब अगर ऐसी बात होती तो देशद्रोही जैसे आरोप मुझ पे नहीं लगाती। आज बीजेपी ने इतने बड़े आरोप लगाए हैं। मैं निश्चित तौर पे कहना चाहूंगा कि जनता सब समझती है, जनता समझदार है। मुझे किसी को कहने की जरूरत नहीं है कि स्थितियां क्या है, कैसे है।
रविंद्र, आपने साफ तौर पर कहा कि केंद्रीय मंत्री कैलाश चौधरी को मैं नहीं हराऊंगा, जनता हराएगी, लेकिन जिन उम्मीदवार का भी आपने जिक्र किया, उमेदा राम साहब का, उन पर क्या टिप्पणी है आपकी? क्या वो आपको चुनौती दे पाएंगे? आरएलपी और कांग्रेस का गठबंधन का वोट आपको चुनौती के रूप में दिख रहा है?
भले आदमी है, पर हरीश जी ने उनकी राजनीतिक हत्या कर दी।
हम्म।
पिछले दो चुनाव उन्होंने हरीश चौधरी साहब के सामने चुनाव लड़े थे और हरीश जी को लगा कि अगला चुनाव ये मुझे निश्चित तौर पर हरा देंगे, तो हरीश जी ने बड़े ही शानदार तरीके से अपना रास्ता साफ कर दिया और उनका राजनीतिक शिकार, राजनीतिक हत्या कर ली।
रविंद्र, अगर राजनीतिक इक्वेशन की बात करें तो क्या दो जाट कैंडिडेट्स जो खड़े हुए हैं आपके विपक्ष में, आपका जो गणित है क्या वो ये कह रहा है कि ये फायदा देगा आपको, इस मतदान में आपको फायदा मिला है, दो जाट कैंडिडेट्स के वोट बटेंगे और ravindra bhati के समर्थकों के साथ और भी वोट आएगा जो आपके फेवर में आएगा?
मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस बार का चुनाव जातिवाद से, पक्षपात से और तमाम उन चीजों से उठ चुका है और इस बार का चुनाव विकास के लिए है।
हाँ,
इस साल का चुनाव, इस बार का चुनाव आने वाले बेहतरीन पांच साल के लिए है। तमाम युवाओं ने, बुजुर्गों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। निश्चित तौर पे मैं कह सकता हूं कि ये चुनाव ऐतिहासिक चुनाव होगा और जीत जनता की होगी। हो जाएगी।
कैलाश चौधरी ने कहा था कि मेरी गलती को माफ कर देना, मोदी जी को हारने मत देना।
मैं कहना चाहूंगा कि आपने इतनी बड़ी गलतियां कर दी है कि वो माफ करने लायक है नहीं। और हर, जैसे अशोक गहलोत साहब कहते हैं कि हर गलती कीमत मांगती है, और ये गलतियां भी कीमत तो मांगी है।
भाटी और, और रविंद्र, और भी और भी जातियां हैं, राजपूत है, ब्राह्मण है, वैश्य है, राजपुरोहित है, कुम्हार है, बिश्नोई, सुनार, सुथार, चारण, आपके आपके लोकसभा क्षेत्र में इन तमाम जातियों के युवाओं को साधने का भरसक प्रयास आपने किया है। कितना सफलता आपको मिली है अब तक, क्या आप, आप लोग का आकलन है मतदान के बाद?
मैं आपको कहना चाहूंगा कि छत्तीस कौम का आशीर्वाद मुझे मिला है और निश्चित तौर पे आने वाली चार तारीख को आ, हम विजय पताका फहराएंगे और ये जीत रविंद्र की नहीं, बाड़मेर, जैसलमेर और balotra की जनता की जीत होगी।
हम्म अगर आप जीतते हैं तो क्या कयास ये भी लग रहे हैं, लोग कह रहे हैं आप वापस भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर लेंगे?
वो आने वाली स्थितियां स्पष्ट करेगी। वर्तमान में मैं निर्दलीय हूं, मैं अगर ऐसा कहूं कि मैं सर्वदलीय हूं तो सही रहेगा।
हम्म आप सर्वदलीय हैं, क्या अपना भी दल बनाएंगे ravindra singh bhati? जब रोड शो करते हैं तो हजारों की तादाद में युवा जुड़ता है, क्या कोई ये भी कह रहा है कानों में आकर कि भाटी भाई अपनी पार्टी बना ली जाए?
<laughs> नहीं, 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 मुझे जनता की सेवा करनी है और मैं बाड़मेर जैसलमेर और balotra की जनता की सेवा करना चाहता हूँ, सेव की जनता की सेवा करना चाहता हूँ और जीवन भर मैं इनके बीच में रह के इनका काम करूंगा, सेवा।
हाँ। ravindra singh bhati का दावा अगर सही साबित होता है, आप जीतते हैं, क्या विजन है आपका अपनी क्षेत्र की जनता के लिए?
सबसे पहले पानी लाऊंगा, शिक्षा और चिकित्सा को बेहतर करूंगा और उन तमाम युवाओं को जो आज बेरोजगारी के आलम से गुजर रहे हैं उनको रोजगार दिलवाऊंगा।
यूथ राजनीति से आपने शुरुआत करी, छात्र राजनीति से, बहुत ही जबरदस्त राजनीतिक अब इतिहास रहा है ravindra singh bhati का। तमाम दर्शक अब तो आप किसी पहचान के मोहताज नहीं है, लेकिन फिर भी मैं दोहरा दूं कि विश्वविद्यालय में आपने एबीवीपी ज्वाइन करने के बाद निर्दलीय चुनाव लड़ा, वहां से आप जीते। विधानसभा में आपको टिकट की मांग आपने की, नहीं मिला, निर्दलीय चुनाव लड़ा, चुनाव जीते, और अब फिर आप सांसदी में अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। कई लोग इसको तुक्का अब तक कहते आए थे कि आपको लगता है अगर इस बार आपको जीत मिलती है तो तुक्के वाली बात पूरी तरीके से निराधार हो जाएगी?
देखिए, तुक्के वाली बात ही नहीं है, जनता का विश्वास है, जनता का आशीर्वाद है और मैं पूरे भरोसे के साथ कह सकता हूं कि जनता का आशीर्वाद पूरे तरीके से मिलेगा। बाड़मेर में जो वोटिंग परसेंटेज बढ़ी है, वाकई एक ऐतिहासिक, आप सोच कि उन्नीस सीटों में से सबसे ज्यादा अगर कहीं पोलिंग हुई है तो बाड़मेर में हुई है और लोगों ने बढ़ चढ़ कर एक जोश के साथ, एक उत्साह के साथ अपने बेटे, अपने भाई पे विश्वास जताया है।
हाँ। हम्म। लेकिन रविंद्र, क्यों है यह विश्वास, इस भरोसे का कारण क्या है? यह विश्वास इतने कम राजनीतिक समय में आपने अवाक कर दिया है पूरे राजस्थान के तमाम बड़े-बड़े राजनेताओं को, तमाम बड़े-बड़े गणितज्ञ आपकी राजनीति के आगे जो है कहीं ना कहीं फेल दिखाई दे रहे हैं। क्या कारण है कि ravindra singh bhati पर जनता भरोसा कर रही है?
उन्हें लगता है और उन्हें भरोसा है कि ये नेता नहीं है, ये हमारा बेटा है जो हमारे बीच में रह के हमारे इस, इन तमाम जो समस्या है उनको देश की सबसे बड़ी पंचायत में रखेंगे, ऐसा इन्हें भरोसा है। और मैं निश्चित तौर पे कह सकता हूँ इस भरोसे पे खरा भी उतरूंगा।
हम्म।
जोधपुर विश्वविद्यालय का जब मैं अध्यक्ष था तो हमने खूब सारे मूवमेंट किए थे, युवाओं की आवाज को मजबूती से बुलंद किया था और जाहिर बात है कि जनता का आशीर्वाद मेरे साथ है।
हाँ। एक व्यक्ति के तौर पर, एक उस हीरो के तौर पर जो आप लीड कर रहे हैं अपने इस पूरे काफिले को, अपने इस पूरी यात्रा को, अपनी कहानी के हीरो हैं आप, कितना आप वाकिफ, आप कितना राब्ता रखते हैं इस बात से जब लोग कहते हैं कि आने वाले वक्त में भाटी राजस्थान के तमाम बड़े-बड़े राजनेताओं को पीछे छोड़ देंगे?
देखिए, मैं किसी को पीछे छोड़ने के लिए नहीं आया, मैं सबको साथ में लेकर आगे बढ़ने के लिए आगे आया हूँ।
हम्म।
राहुल जी, जाहिर सी बात है कि मेरा, मेरा किसी से कोई कंपटीशन नहीं है, मुझे जनता के बीच में रह के उनकी सेवा करनी है।
हम्म।
युवाओं से मैं निवेदन करूंगा कि आप सब राजनीति में आए। आज इस देश को, इस क्षेत्र को आपकी जरूरत है और तमाम युवा साथियों को आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहूंगा कि राजनीति में आज के समय में बहुत बड़ा वैक्यूम है। युवाओं को अपना भाग्य आजमाना चाहिए, मेहनत करना चाहिए और संघर्ष करना चाहिए।
रविंद्र भाई, थोड़ा सा समय आपका लूंगा। मैंने शुरुआत में इस बात का जिक्र किया था कि आप उस क्षेत्र से आते हैं जहां की धोरों में एक सन्नाटा पसरा रहता है और उस सन्नाटे के बीच गलियों में एक नाम का शोर सुनाई देने लगा है जिसका नाम है ravindra singh bhati। क्या ये शोर जो है एक फैंटेसी बिल्ड हो रही है एक दो साल, पांच साल के लिए, दस साल के लिए? आप अभी बहुत युवा हैं, राजनीति एकमात्र आपका लक्ष्य है या और के और भी कुछ एस्पिरेशंस हैं?
मैं आपको कहना चाहूंगा कि राजनीति नहीं, राजधर्म को निभाते हुए राज की सेवा करना, जनता की सेवा करना मेरा, मेरा लक्ष्य है।
हम्म।
और निश्चित तौर पे जब तक रहूंगा मजबूती के साथ इस क्षेत्र की आवाज को मजबूती से बुलंद करूंगा और क्षेत्र की जनता की सेवा करूंगा।
मुस्लिम राजपूत गठबंधन की बात आप, आपने कही थी शुरुआत में, क्या सफलता मिली है उसमें?
निश्चित तौर पे ये मुस्लिम्स जो है ये मेरे अपने हैं, सात पुश्तों से हमारे साथ में रहते हैं।
हाँ।
और सबसे बड़ी चीज आप देखेंगे कि पश्चिमी राजस्थान का ये बॉर्डर हमेशा शांत रहा है, यहाँ पे ऐसी कोई भी कभी इलीगल एक्टिविटी नहीं हुई है। और निश्चित तौर पे मुस्लिम्स भाई हमारे साथ के हैं, हमारे परिवार के हैं और इनको हमेशा साथ में लेके चलेंगे।
आपके इस भाईचारे के, के लिए तो अमीन खान ने अपनी कुर्बानी उनको देनी पड़ी।
बिल्कुल, जाहिर सी बात है, बहुत कम जगह आपको ऐसा उदाहरण देखने को मिलेगा जहां, अ, दस बार से जीते हुए एमएलए अपना, अप-, अपना सब कुछ दाव पे लगा देते हैं। उन्होंने मेरे लिए बहुत बड़ी, अ, कुर्बानी दी है। मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं, जीवन में अगर कभी मौका मिला तो इस परिवार के लिए मैं बहुत कुछ करना चाहूंगा।
राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा की चार महीने की सरकार पर ravindra singh bhati का कमेंट।
आचार संहिता लगी हुई है और चुनाव होते ही महीना भर लगभग मुख्यमंत्री जी को निर्वाचित होने लग गया और उसके बाद आचार संहिता लग गई। आने वाले समय में स्थितियां स्पष्ट हो पाएगी। वर्तमान में अच्छा काम कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं, उनको शुभकामनाएं।
रविंद्र भाई, बहुत क्यूरोसिटी है लोगों को जानने की, हेलीकॉप्टर में क्या बात हुई राजस्थान के मुख्यमंत्री से आपकी? वो तो आपको पिक करने आए, आपको उन्होंने पिक किया, अपने साथ ले गए, दो जगह का दौरा कराया, बहुत अच्छी बातचीत करने का प्रयास किया, फिर भी आप नहीं माने। खैर अब वो, लेकिन हाँ
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। वो मुख्यमंत्री जी हैं और, अ, मैं शिव हूँ, शिव की जनता ने मुझे, अ, आशीर्वाद के, आशीर्वाद देके, अ, विधायक बनाया, तो जाहिर सी बात है एक विधायक मुख्यमंत्री स-, अ, से मिलता रहता है और, अ, नॉर्मली कोई विशेष कुछ भी नहीं।
हाँ। रविंद्र भाई, अंतिम सवाल पूछ रहा हूं, लोकसभा का चुनाव है, सभी सांसदों की संख्या मिलकर के अंत में प्रधानमंत्री तक पहुंचती है। एज अ प्राइम मिनिस्टर किसको देख रहे हैं आप? दो हज़ार चौबीस में भारत का प्रधानमंत्री ravindra singh bhati के हिसाब से कौन होगा?
मोदी जी।
ये आपकी जो मुस्कान है, यहाँ आप कुछ कहना, इस मुस्कान से जरा थोड़ा सा, थोड़ा सा और जरा जाते हैं डिटेल में, इस मुस्कान के पीछे चलते हैं भाटी भाई, क्या कहना चाह रहे हैं आप प्रधानमंत्री के लिए? आपके कमेंट जानना चाहता हूं।
नहीं, बहुत बढ़िया है, बहुत एक्टिवली अच्छा काम कर रहे हैं, वीर के साथ काम कर रहे हैं, उन्हें शुभकामनाएं और मुझे पूरा भरोसा है अच्छा ही होगा, आने वाला समय बढ़िया होगा।
कितने मतों से आप जीत रहे हैं? आपका दावा कितने मतों से है जीतने का?
जनता का आशीर्वाद रहेगा, एक ऐतिहासिक जीत होगी, इस चीज का मैं कह सकता हूं। बाकी चार तारीख को पेटियां जब खुलेगी तो स्थितियां स्पष्ट
हम्म भाटी, एक आश्वासन आपसे जनता चाहती है, कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि बरसों हुए ना तुमने किया भूल कर भी हमको याद, वादे की तरह हम भी फरामोश हो गए, ये तो नहीं होगा आने वाले वक्त में?
नहीं नहीं, बिल्कुल जनता की सेवा करूंगा। मैंने पहले कहा मैं नेता नहीं मैं बेटा हूं और इस जनता के लिए मैं रात और दिन एक करूंगा। मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं राहुल भैया, आप अगली बार जब कभी पांच साल बाद अब बाड़मेर जैसलमेर आएंगे तो एक नया बाड़मेर जैसलमेर देखेंगे। मैं इस चीज का दावा करता हूं, इस चीज का भरोसा आपको दिला।
चलिए, हम भी उम्मीद कर रहे हैं कि बहुत जल्द विकास की धारा तमाम क्षेत्रों तक पहुंचेगी। ravindra singh bhati, आप हमारे साथ जुड़े, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।